Hello everyone, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel MG Edutainment. दोस्तों आज का ये वीडियो Nios के 10th और 12th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है, टोटली डेडिकेटेड है Nios के 10th और 12th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए जो लोग अप्रैल 2022 में अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूं, जैसे कि आप प्रीवियसली आपने देखा था कि Nios बोर्ड से एक नोटिफिकेशन आ गया था जिसमें आपको बताया गया था कि आपका जो टीएमए का जो डेट है वो एक्सटेंड करके फरवरी 15 कर दिया गया है। तो आप लोग इत्मीनान से अपने टीएमए पूरे बढ़िया तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं। और जो मेरे भाई बंधुओं को टीएमए बनाने में कोई प्रॉब्लम हो रही हो, नीचे व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप कॉल कीजिए, दो मिनट में आपके टीएमए अपलोड कर दिए जाएंगे। दोस्तों पूरी टीम तैयार है आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए। प्रैक्टिकल से रिलेटेड कोई भी सॉल्यूशन चाहिए, नीचे नंबर है, इस नंबर पर कॉल करके आप प्रैक्टिकल्स ले सकते हैं और प्रैक्टिकल्स की भी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों है ये इंपॉर्टेंट टीएमए और प्रैक्टिकल? सबसे पहले मैंने इससे ही शुरुआत क्यों करी, इसके लिए मैं आपको बहुत जल्द बताने वाला हूं, जरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। Nios April 2022 exams cancellation को लेकर बात चल रही है। जैसे कि आप लोगों को पता है, मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि महाराष्ट्र के अंदर क्या हुआ है। महाराष्ट्र के अंदर कुछ बच्चों को स्कूल के अंदर वैक्सीनेट किया गया था और वैक्सीनेशन देने की वजह से उन बच्चों की डेथ हो गई थी। यानी कि ये वैक्सीनेशन नहीं देना चाहिए था बच्चों को, हालांकि साइंटिस्ट ने अभी तक ये अलाउ नहीं करा है। आप खुद सोचिए कितने सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो सरकारी स्कूल और केंद्रीय विद्यालय में या फिर किसी प्राइवेट स्कूल के अंदर दिल्ली में और ऑल ओवर इंडिया के अंदर स्कूल्स के अंदर पढ़ते थे, लेकिन किसी वजह से वो बच्चे आज की डेट में अपने घर पे बैठ के स्टडीज़ कर रहे हैं, उनको स्कूल में परमिशन नहीं है, स्कूल नहीं बुलाया जा रहा, राइट। इवन कि हमारे दिल्ली में भी काफ़ी सारे सरकारी स्कूल्स हैं जो श्रीमान केजरीवाल जी ने बंद कर रखे हैं, जो हमारे दिल्ली के सीएम हैं, और वो इसी वजह से कर रखे हैं क्योंकि बच्चों को वैक्सीनेट नहीं किया जा सकता। अभी सरकार को ये अनुमति नहीं है, साइंटिस्ट ने ये नहीं कहा है कि कोई भी वैक्सीनेशन बच्चों को दी जाए, हालांकि उसकी तैयारी ज़रूर कर रहे हैं। लेकिन मुंबई में हो गई एक गलती और बच्चों को जल्दबाजी में दे दी गई वैक्सीनेशन, और जिसकी वजह से कुछ बच्चों की डेथ हो गई, यानी कि 17 स्टूडेंट जो है वो ऑन द स्पॉट डाइड हुए within two days after taking vaccination. तो मैं आपको यहां पर बता दूं कि जिसको लेकर एक बहुत बड़ा मुंबई के अंदर प्रोटेस्ट हुआ था, आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये हमारे भाऊ हैं, इन्हें कौन नहीं जानता। तो मैं आपको यहाँ बता दूं कि जिस तरह से आप ये देख पा रहे हैं, जिस तरह से ये प्रोटेस्ट चल रहा है, ये स्टूडेंट्स जो इकट्ठे एक साथ आए हैं और आकर उन्होंने जो मुंबई के अंदर बवाल मचाया है उसको आप समझ तो सकते ही हैं। चलिए ज़्यादा नहीं देखते, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि दोस्तों इसी तरह का प्रोटेस्ट अब मुंबई में चालू हो गया है। ऐसे ही धीरे धीरे पूरे इंडिया के अंदर स्टूडेंट्स करना शुरू करेंगे, क्योंकि अक्टूबर सेशन में भी बच्चों ने प्रोटेस्ट किया था लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई थी और उन बच्चों के फाइनली एग्जाम्स ले लिए गए थे। लेकिन इस वक्त सिचुएशन वास्तव में बहुत ज़्यादा गंभीर है, कुछ बच्चों की डेथ हो चुकी है, इसलिए पेरेंट्स बहुत घबराए हुए हैं और मुंबई के अंदर सिर्फ स्टूडेंट्स ही नहीं उनके पेरेंट्स भी विरोध पे बाहर निकल आए हैं। तो दोस्तों अब बारी है हम लोगों की। मैं आपको यहां पर बता दूं कि मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर लिंक शेयर करने वाला हूं आप लोगों से ट्विटर का। हम लोग एक साथ ट्विटर पे ट्वीट करने वाले हैं जिसमें कि मैं आप सभी लोगों का सहयोग चाहूंगा, राइट। थोड़ा सा वीडियो को समझाते हुए, NIOS board meeting soon ninth of February. अब आपको पता चल गया होगा कि मैं 9 तारीख 9 तारीख 9 तारीख मीटिंग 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 क्यों कर रहा था हर वीडियो के अंदर।
दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया है और मैं आपको फिर इस वीडियो में कह रहा हूं कि आप मेरे को पूरा अभी नहीं पहचान पाएंगे। मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि 9 फरवरी को जो मीटिंग होगी Nios बोर्ड के अंदर, उसके बाद जो मेरी वीडियो लॉन्च होगी, जो वीडियो मैं रिलीज़ करूंगा, उस वीडियो को ध्यान से समझ लीजिएगा। आपको सब कुछ बता दूंगा कि आपके प्रैक्टिकल्स भी जो है वो ऑनलाइन होंगे या फिर आपको ऑफलाइन ही देने जाना पड़ेगा। ये सारी जानकारी मैं आपको उस पर दे दूंगा, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनकी नज़र है, जिनकी सोच ये कहती है कि उनके प्रैक्टिकल जो है वो जाकर नहीं देने चाहिए, उनको उनका हॉल टिकट नहीं आना चाहिए, उनके प्रैक्टिकल्स भी इसी तरीके से ऑनलाइन Nios बोर्ड चाहे तो ले सकता है और इसकी तैयारी Nios बोर्ड को पहले से करनी चाहिए थी, राइट। तो इसको लेकर ये मीटिंग होने वाली है 9 फरवरी को, जिसका पूरा वृतांत मैं आपको बताऊंगा after completion of this meeting. जब ये पूरी हो जाएगी मैं आपको सब कुछ अपने वीडियो के अंदर बताऊंगा, इसलिए चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, राइट। Exam Cancel और प्रमोशन, अब यहां पर बात सिर्फ प्रमोशन की नहीं है, यहां पर बात हो रही है एग्जाम कैंसिलेशन की। एग्जाम कैंसिलेशन का मतलब है बच्चों के एग्जाम्स आप लीजिए, लेकिन सिर्फ तब लीजिए जब माहौल थोड़ा ठीक हो जाए। बच्चों की ज़िंदगियों को दाव पर लगाने का कोई भी हक किसी भी बोर्ड को नहीं होता और यही बात मुंबई के अंदर बड़े-बड़े नेताओं को लेकर और बड़े-बड़े जो अधिकारी हैं उनको लेकर की जा रही है। और भाऊजी हमारे जो हैं उन्होंने भी मुंबई में प्रोटेस्ट करा, बच्चों को इतना ज़्यादा जो है सहयोग करा है और उनकी एक आवाज़ पे पूरा महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स निकल कर बाहर आ गए। आप सोच के देखिए कितना बड़ा पावर है। मैं वही आपको बता रहा हूं कि हमारे साथ भी हमारी जो आदरणीय ममता शर्मा मैम है, जो एडवोकेट हैं, इनकी एक आवाज़ पर स्टूडेंट्स निकल के बाहर आ सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि एक समझदार व्यक्ति कभी भी इस तरह का प्रोटेस्ट नहीं करेगा। प्रोटेस्ट करने के कई तरीके होते हैं। आप महात्मा गांधी जी की तरह भी प्रोटेस्ट कर सकते हैं। आप, आपको पता है वो बहुत शांति और उन्होंने कलम की ताकत से सारे काम किए थे और इसीलिए हमने अपने चैनल पे कुछ लॉयर्स एकत्रित किए हैं। लॉयर्स को हमने फ्रंट पे रखा है ताकि किसी भी स्टूडेंट्स को बाहर रोड पे ना जाना पड़े, हम अपने घर पे बैठ के भी प्रोटेस्ट कर सकते हैं। इसका तरीका हमें वहाँ आना चाहिए कि किस तरीके से ये किया जाता है। तो मैं आपको बहुत जल्द अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करने वाला हूं मेरी आगामी वीडियो के अंदर। आप प्लीज़ ट्विटर पे ट्वीट करने के लिए एक साथ ज़रूर आइएगा। आप लोगों का बहुत बेसब्री से मैं इंतजार करूंगा ट्विटर के उस प्लेटफॉर्म पे जहां पर बहुत सारे इंडिया के स्टूडेंट्स जो Nios के टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स हैं जो अप्रैल 2022 में अपने एग्जाम्स देंगे, वो सभी उस मंच पर हमारे साथ आएंगे और हम एक साथ ट्विटर पे ट्वीट करेंगे। एक ही दिन करेंगे, एक ही डेट पे करेंगे, एक ही टाइम पे करेंगे, ताकि हम लोगों का जो ट्विटर है, जो ट्वीट हम जो करेंगे वो वायरल हो जाए। और अगर वो वायरल हो गया दोस्तों तो हमारी सुनवाई ज़रूर होगी। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि मुंबई के स्टूडेंट्स ने जिस तरह से प्रोटेस्ट किया है, इसी तरह का प्रोटेस्ट हम लोग भी इस बार करेंगे अगर हमारी बात को नहीं माना गया तो, according to the situation, right. अभी जो सिचुएशन चल रही है आप लोगों को पता है कि कई जगह पे इलेक्शन है, जिसकी वजह से नेताओं ने कहीं पे भी लॉकडाउन लगाने के लिए अलाउ नहीं करा है और इस वजह से ये लॉकडाउन नहीं लग पा रहा है। अदरवाइज सिचुएशन बन चुकी है। सोच के देखिए मुंबई के अंदर उन बच्चों का, पेरेंट्स का क्या हाल होगा जिनके सत्रह बच्चे वैक्सीनेशन लेने की वजह से डेथ कर गए। हालांकि उन्होंने मना भी किया होगा कि वैक्सीनेट मत करो, लेकिन फिर भी उनको ज़बरदस्ती वैक्सीनेट किया गया कि नहीं नहीं स्कूल आओ, कोई दिक्कत नहीं है, स्कूल खुल गए हैं, आ जाओ फटाफट आ जाओ। कर दिया काम, कर दिया काम उनका। और बात को इतनी तेजी से दबा दिया कि पता भी चलने दिया रातों रात किसी को। वीडियो बन गई थी उस पर, वायरल हुई थी वीडियो, लेकिन यूट्यूब तक कॉल चला गया कि ये वीडियो आपके उस पर यूट्यूब पर चलनी नहीं चाहिए। सोच के देखो वीडियो मिलेगा ही नहीं आपको डेथ वाले बच्चों का। तो आप सोच के देखिए कि कितनी बड़ी गेम है ये। इसलिए कहता हूँ कि आप पूरा मुझे समझ नहीं पाओगे अभी। आगे देखते हैं आपको क्या ध्यान रखना है वो बताता हूं मैं इस वीडियो के अंदर, बिल्कुल काम की बात। आपको अपने टीएमए प्रॉपर तरीके से बिल्कुल जमा कर देने चाहिए। कर दिए हैं तो अच्छी बात है, नहीं करे हैं तो प्लीज़ टीएमए बना लीजिए। कोई भी हेल्प चाहिए व्हाट्सएप नंबर दे रखा है नीचे, डायल कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, राइट। अपने प्रैक्टिकल्स भी सही से तैयार करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि प्रैक्टिकल्स तो ज़रूर होंगे। क्यों होंगे वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि एनआईओएस बोर्ड कभी भी रिजल्ट खाली टीएमए के बेस पर नहीं निकाल सकता। उसके लिए उसको प्रैक्टिकल्स भी अगर और मिल जाए ना, देखो दोस्तों प्रैक्टिकल्स होने बहुत ज़रूरी है। मैं आपको बताऊं, अगर टीएमए के साथ साथ प्रैक्टिकल भी आपके हो गए तो कहीं ना कहीं एनआईओएस बोर्ड ना फिफ्टी परसेंट इस बात को बड़े इजीली मान जाएगा, चलो जी रिजल्ट देते हैं बच्चों को, कैंसिल करो एग्जाम, प्रमोट कर दो बच्चों को। अगर प्रैक्टिकल्स भी आपके हो जाते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है, इसलिए होना चाहिए, ये ये होने चाहिए, इन्हें इन्हें लेने, ये चाहता हूं मैं कि ये प्रैक्टिकल्स हों आपके, यहाँ तक तो गाड़ी जानी चाहिए हमारी कम से कम, राइट। और इसीलिए प्रोटेस्ट में थोड़ा सा हम डिले कर रहे हैं, थोड़ा सा डिले। बस एक बार महाराष्ट्र का क्या रिपोर्ट आने वाला है, ये एक दो दिन के अंदर रिपोर्ट आ जाएगा। बाबूजी अपने जो है स्टेटस पे ये सारी डिटेल्स डाल देंगे। पूरे ऑल ओवर इंडिया के सभी स्टूडेंट्स का जो है वेट चल रहा है कि महाराष्ट्र जो है क्या डिसीजन लेने वाला है। बस एक बार वो डिसीजन निकल के आ जाए और उसके बाद फिर हम लोग आएंगे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। और इसीलिए ही मैं आपको लगातार वीडियोज़ में बोल रहा हूँ कि मैं ट्विटर पे आपको लिंक शेयर करूंगा, अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करूंगा, मैं इसीलिए नहीं कर रहा था। और बहुत जल्द मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, चिंता मत कीजिए, थोड़ा सा सब्र करना पड़ेगा, मैं बाकी सारी सच्चाइयां भी आपको बताऊंगा। लेकिन फिलहाल आपको सिर्फ इतना बताना चाहूंगा कि आप लोग अपने प्रैक्टिकल्स पे फोकस कीजिए। टीएमए बना लिए बहुत अच्छी बात है, नहीं बनाए बना लेना, प्रैक्टिकल से फोकस कीजिए। आपका रिजल्ट जो है आपके टीएमए और प्रैक्टिकल के बेस पे ही बड़ी तेज़ी से बना बना दिया जाएगा। और एनआईओएस बोर्ड बहुत अच्छे से आपका रिजल्ट बना सकता है अगर उनके पास टीएमए के साथ साथ प्रैक्टिकल्स का भी सोल्यूशंस उनके पास पहुंच जाए, उनके पास मार्क्स पहुंच जाए तो। इसलिए मैं चाहता हूं कि प्रैक्टिकल्स तो आपके ज़रूर होने चाहिए। आगे चलते हैं, come together on Twitter soon. बहुत जल्द हम सभी लोग मिलकर ट्विटर पे दोबारा आने वाले हैं और एक साथ आने वाले हैं। और इस बार दोस्तों आवाज़ इतनी दूर तक जानी चाहिए ना, आप देख रहे हैं ना स्क्रीन पे, अभी देखा था ना आपने, आप देखिए स्क्रीन पे एक बार दोबारा देखिए, देखिए इसे कहते हैं एकता। और ये एकता जो बच्चों ने महाराष्ट्र में पुलिस वालों को और महाराष्ट्र के जो लोग हैं, दिग्गज लोग, महाराष्ट्र के जो नेता हैं, उनको जो दिखाई है ना पावर, ये सिर्फ एक ट्रेलर था छोटा सा। भाऊ का आप कभी इंटरव्यू देखना, यूट्यूब पे वीडियो पड़ा हुआ है, आप उसे देख सकते हो। उन्होंने क्या बोला है कि ये सिर्फ एक ट्रेलर है, लेकिन अगर हमारी बात को नहीं माना गया ना तो पिक्चर तो अभी बाकी है मेरे दोस्त। तो आप सोच के देखिए कि हम लोग क्यों साइलेंट बैठे हुए हैं। तो हमें बहुत जल्दी ट्विटर पे आना है। मैं अपनी आगामी वीडियो के अंदर ज़रूर आपके साथ लिंक शेयर करूंगा। आप लोग बस फटाफट एक हो जाइए और मिलकर हम लोग अपनी डिमांड को रखेंगे और हमें हमारी डिमांड चाहिए। और ये मैं फिर बता रहा हूं आप लोगों को, महाराष्ट्र वाले अगर लोग मान जाते हैं तो Nios बोर्ड से आपको लड़ना पड़ेगा, ये मैं आपको बता रहा हूं। क्योंकि आपको पता है ना मैंने वीडियो के क्या बताया था, इधर का द्रोणाचार्य कुछ और है, लेकिन हमारे Nios बोर्ड के द्रोणाचार्य जी कुछ और हैं, इसलिए आपको फाइट तो करनी पड़ेगी, राइट दोस्तों। तो दोस्तों देरी किस बात की, फटाफट इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। जितने ज़्यादा स्टूडेंट से कनेक्ट हो पाएंगे हम, उतने ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे इस प्लेटफॉर्म पे आएंगे, हमारे इस चैनल पे हमसे कनेक्ट हो पाएंगे, राइट, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक ये मैसेज पहुंच पाए और हमें अच्छी सी एक सहानुभूति बच्चों से मिले और बच्चों से एक पावर मिल पाए हमें। और हमारे कोई भी जो हमें ट्विटर पे ट्वीट करना है, जो मैसेज हमें फैलाना है, वो मैसेज हमारा दूर तक जाना चाहिए, राइट। इसके लिए हमें चाहिए स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ। और इसीलिए बार बार आपको बोलता हूं कि चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दिया करो ताकि वीडियो ज़्यादा ज़्यादा दूर तक जाए, ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ कनेक्ट हो पाएँ। क्योंकि कोई भी यूट्यूबर अभी Nios बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए हेल्प के लिए कोई वीडियो नहीं बना रहा है और यही वजह है कि आप लोगों की स्ट्रेंथ कम है। और मैं चाहता हूं स्ट्रेंथ ऐसी हो जैसी महाराष्ट्र में देखा देखा था ना आपने अभी वीडियो के अंदर, और आप चाहो तो यूट्यूब पे देख सकते हो। तो दोस्तों मैं आपसे तहे दिल से हाथ जोड़कर सिर्फ यही कहूँगा, कमर कस लीजिए, पढ़ाई को करते रहिएगा, पढ़ाई मत छोड़िएगा। हम लोग ऐसे रोड पे आंदोलन तो नहीं करने वाले, वो देखेंगे सिचुएशन क्या कहती है, लेकिन फिलहाल हमें सिर्फ अपने घर बैठ के सिर्फ पूरे दिन में एक घंटे में भी सिर्फ दो या चार मिनट के लिए आना है और एक साथ ट्विटर पे ट्वीट करना है, बस थोड़ा सा मैसेज टाइप करना है, लगातार पंद्रह बीस मिनट तक ट्वीटिंग करनी है बस, और कुछ नहीं करना हमें। उसके बाद बैक टू स्टडीज़ जाना है हमें। हमें सिर्फ अपने अपने संस्कार नहीं भूलने हैं, हमें अपने आदर सम्मान के साथ घर बैठ के सिर्फ ये काम करना है। बस इतना रिक्वेस्ट आप लोगों से करना चाहूँगा कि प्लीज़ तैयार रहिएगा, बहुत जल्दी मैं अपना ट्विटर का लिंक शेयर करूँगा अपनी वीडियो के अंदर, आप लोग ज़रूर आइएगा हमारे साथ। मैं आपको सपोर्ट करने के लिए बिल्कुल लास्ट तक खड़ा रहूँगा इस प्लेटफॉर्म पे, इस मंच पर। आप लोगों को पूरा हक दिलवा के रहूँगा इस बार Nios बोर्ड से मेरी ज़बान है। ठीक है दोस्तों, तो मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा। Thank you very much and have a good day.